दिल्ली में मुखे मंत्री अशोग गहलोद, सचिन पाइलेट और अविनाश पांडे की बीच कॉंग्रेस फोरूम में लोगस्वा प्रतियाश्यों पर मन्थन किया गया सोनिया गांधी के आवाज पर होने वाली CEC की बैठक से पहले मुखे मंत्री अशोग गहलोद के अध्यक्षता में लोगस्वा प्रतियाश्यों के नामों को लेकर मंतर ना की गई और थोड़ी देर में होने वाली CEC की बैठक में सहमती बनने के बाद कॉंग्रेस की पहली सूची जारी कर सकती है जो आपको बतादें लगातार कॉंग्रेस में महा मंथन का दौर जारी है लोगस्वा चुनाओं की उमिद्वारी के लेकर लगातार बैठकों का दौर जारी है और इसी की बैठक में प्रतियाश्यों के नामों पर मोहड लग सकती है ऐसे कयास लगाया जा रहे है और इसी कबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए एवन समवादाता प्रीत किरन हमारे साथ फोन लाइन पे मोजूद है प्रीत से यसी की बैठक के बाद क्या कांगरेस भी अपने लिस्ट जारी कर देगी और राजस्तान के उमीदवारों के नाम निकल कर बहर आएगे परकुल ऐसे उम्मीद लगाई जारी है कि CEC की बैटक के बाद आज राजसान को लेके पहली सुची जारी हो सकती है और इस पहली सुची में 10-15 जो उम्मीदवार हैं उनके नाम आज डिक्लियर किये जा सकते हैं पार्टी की तरफ से अभी फिलाल 10-15 सोनिया गांधी के आवाज पे बैटक जारी है इस बैटक में CEC के तमाम सजस्टे के तमाम सजस्टे के तमाम सजस्टे के तमाम सजस्टियों की मौजूदगी में प्रदेश के और बैटक जो है करीवन एक सिरेड गंटे उमीद लगाई जा रही है कि CEC की बैटक के लिए ही शाम पास बज़े अपते कुछी देर पहले ये बैटक शिरू हुई है और प्रदेश की 25 सीटों पर मंतन चल रहा है और पिलाल ये उमीद जरूर लगाई जा रह में सीटों पर अपने मुख्यमंत्री के बीच पूरी तरह से सहमती बन चुकिया और अब हाई कमान यानि कि CEC के बैठक के बाद ही पूरी तरह से तैह हो जाएगा कि प्रतियाशियों के नाम आखिर कौन-कौन से होंगे पिल्कुल 25 सीटों पर मंदल जरूर चल रहा है लेकिन जो सिंगल पैनल नाम है उनको ही आज जारी किया जाएगा यानि कि पहली सुची में केवल 10-15 नाम आने की उमीद लगाई जा रही है फिलाल जो है पहली सुची का ही इंतजार हो रहा और बैठक अंदर अदर जन पर पर चल रही है और दूसरी सुची जो है जो है दो से तीन दिन में आ जाएगी फिलाल आज पहली सुची आएगी कॉंगर्स में इसका एलान नहीं किया है अब सारे तोर पर नहीं कहा है लेकिन यह कया जरूर लगाए जाकते हैं जी प्रीत लगातार आप इस खबर पर अपडेट हमें देते रही है लेकिन एक बार फिर से आप सभी को बता दूँ से इसी में अब प्रतियाशों के नाम पर मोहर लगने की पूरी-पूरी उमीद है और दस से पंदरा सीटों पर इस बैठक के बाद राजस्थान के उमीद पूरी-पूरी से जताई जा रही है आपको बता दूँ इस बैठक लगातार जा रही है और इस बैठक में कॉंग्रेस के सभी दिगस नेता मौजूद है पूरव प्रतान मंतरी मनमोहन सिंग मौजूद है सोनिया गांधी मौजूद है और मुख्य मंतरी अशोक गहलोद भी इस बैठक में मौजूद है